प्यारे बच्चों, पर्यावरण अध्ययन कक्षा तीन के पाठ दो, हरी भरी दुनिया के दूसरे भाग में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने पत्तियों के कुछ मुख्य विशेषताओं को देखा था, जैसे पत्तियों के आकार, रंग, गंध इत्यादि। इस वीडियो में हम पत्तियों के उपयोग को जानेंगे। बच्चों, किस मौसम में हमारे चारों ओर हरियाली छा जाती है, क्या आप बता सकते हैं? हम्म, बसंत ऋतु में। बसंत ऋतु में चारों ओर फूल पत्तियां पौधों में लग जाती हैं। और और कोई मौसम में आपको लगता है कि हरियाली छा जाती है? जी हाँ, वर्षा ऋतु में। अच्छा बच्चों, किस मौसम में पेड़ों से पत्तियां झड़ जाती हैं, क्या आप बता सकते हैं? आपने ध्यान दिया है? जी हाँ, शरद ऋतु में पेड़ों से पत्तियां झड़ती हैं और इसे हम पतझड़ का मौसम भी कहते हैं। और ये जो शरद ऋतु है, आप देखेंगे कि जो जाड़े की समाप्ति होती है उस वक्त और बसंत का आगमन होने वाला होता है, तो ये जो बीच का समय अवधि है उस वक्त पतझड़ होता है। बच्चों, चलिए अब हम पत्तों के अन्य उपयोगिताओं को देखते हैं। पता है बच्चों, मेरे विद्यालय में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं और जब बच्चे स्कूल आते थे तो रोज़ सुबह प्रार्थना सभा से पहले अपने प्रांगण की सफाई करते थे। इस दौरान बहुत सारे पेड़ों से गिरे हुए पत्ते भी इकट्ठा हो जाते थे। बाल संसद के बच्चे इन एकत्र किए हुए पत्तों को ले जाकर एक गड्ढे में डाल देते थे और जब हमारे विद्यालय में यह गड्ढा भर जाता है तो उसे ऊपर से मिट्टी से पूरी तरह से ढक दिया जाता है। चार से छः महीने में यह गड्ढा के अंदर जो पत्तियां हैं वो सड़ जाती हैं और खाद में बदल जाती हैं। इन खाद का उपयोग हम पुनः पौधों को उगाने में करते हैं। बच्चों, आपके पाठ्य पुस्तक में भी बताया गया है कि प्रियंका एक बच्ची है, उसके घर के आसपास भी काफ़ी पेड़ पौधे हैं और वह भी रोज़ सुबह पत्तों को इकट्ठा करती है और प्रियंका की माँ इन इकट्ठा किए हुए पत्तियों को कंपोस्ट के गड्ढों में डाल देती हैं ताकि कंपोस्ट या खाद बन सके। बच्चों, क्या आप बता सकते हो कि पत्तियों को जलाने के बजाय कंपोस्ट गड्ढे में क्यों डाला जाता है? जी हाँ, इसलिए क्योंकि पत्तियों को जलाने से धुआं निकलता है और यह धुआं वायु को प्रदूषित कर सकती है। वहीं दूसरी ओर अगर हम कंपोस्ट गड्ढे में डालते हैं पत्तियों को तो वहाँ सड़ने के बाद वह पुनः खाद में परिवर्तित हो सकता है और उस खाद का उपयोग हम पौधों के लिए कर सकते हैं।
आइए अब हम कुछ ऐसे पौधों के बारे में जानें जिनके पत्तों का उपयोग औषधि यानी बीमारियों के इलाज में होता है। पुदीना सर्दी खांसी में, नीम कीटनाशक के तौर पर, चिरैता बुखार में, तुलसी पेट दर्द में। इसी तरह आप अपने बड़ों से और पता कीजिए कि किन पत्तों का उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। बच्चों, आपने पत्तियों का उपयोग सजावट में देखा है? प्रायः शादी में तोरण द्वार पर पत्तियों से भी सजाया जाता है। वरमाला में भी पत्तियों का उपयोग किया जाता है। पूजा आदि में भी पत्तियों के इस्तेमाल से तोरण बनाया जाता है, रंगोली सजाई जाती है। इस प्रकार पत्तियों का उपयोग सजावट में भी किया जाता है। बच्चों, आपने देखा होगा कि पत्तों का उपयोग पत्तल यानी प्लेट बनाने में भी होता है, दोना बनाने में भी होता है। दक्षिण भारत के लोग पूजा या विवाह समारोह में केले के पत्तों में भोजन परोसते हैं। इस प्रकार पत्तों का जो उपयोग है वह पत्तल या थाली के रूप में भी होता है। बच्चों, पृष्ठ संख्या तेरह में तीन क्रियाकलाप दिए गए हैं। हम एक एक करके इसके बारे में चर्चा करेंगे और आपको यह घर पर रहकर बनाना है। तो सबसे पहला क्रियाकलाप जो दिया हुआ है, इसमें आपको अपने घर के आसपास से पत्ते इकट्ठा कर लेने हैं। अब इन पत्तियों से आपको पशु या पक्षियों की आकृति इन पत्तियों से देनी है। जैसा कि किताब में दिया हुआ है, हाथी और चिड़िया, ये दो चीज़ बना हुआ है पत्तियों से। आप अन्य जीव जंतु या पक्षी या पशु के भी आकृति बना सकते हैं। कक्षा तीन की ही सृष्टि को मैंने फ़ोन पर बताया और उसने एक छोटा सा वीडियो बनाकर मुझे भेजा है। तो देखिए सृष्टि ने कैसे इस गतिविधि को किया है।
नमस्कार जय मैम ने मुझे कुछ पत्तों से एनिमल स्ट्रक्चर या कुछ बनाने के लिए सिखाया है। मैं उसे बनाने की कोशिश कर रही हूँ कर रही हूँ।
दूसरी गतिविधि के लिए बच्चों, आपको एक चार्ट पेपर लेना है और अपने घर के आसपास से कुछ पत्ते चुन कर लाने हैं और इन पत्तियों को चार्ट पेपर पर पेस्ट कर देना है, चिपका देना है। पत्ती के नीचे यह किस पौधे की पत्ती है उसका नाम लिखना है। यदि आपको पता है तो इट्स ओके, अदरवाइज आप अपने बड़ों की सहायता ले सकते हैं।
तीसरी गतिविधि के लिए आपको आवश्यकता होगी कागज़, पेंसिल और पत्तों की। सबसे पहले आप पत्ता लेंगे, या तो उसे ज़मीन पर या आप अपने कॉपी पर रख लेंगे। उसके बाद पत्ते को रखना है। जिस पत्ते को आप रख रहे हैं, यहाँ आपको ध्यान देना है कि पत्ते के नसें जो उभरी हुई है वह ऊपर की ओर हो। अब एक और कागज़ लेना है और उसके ऊपर, पत्ते के ऊपर रख देना और हल्के हाथों से कागज़ पर पेंसिल को फेरना है। आप देखेंगे कि कागज़ पर पत्ते की छाप आ गई है, उसका प्रिंट आ गया है। इसे अच्छी तरह से आप शेप देकर उसका नाम लिख लेंगे।
इस वीडियो में हमने सीखा पत्तियों से कंपोस्ट बनाया जाता है। विभिन्न पत्तियों का उपयोग बीमारियों के उपचार में भी होता है और पत्तियों का उपयोग सजावट में भी किया जाता है। साथ ही तीन गतिविधियों के द्वारा पत्तियों को छूने और उनके साथ खेलने का भी अवसर प्राप्त हुआ। आशा करती हूँ आप एक बार पाठ का स्व अध्याय जरूर करेंगे। धन्यवाद।